नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? काफी लंबे टाइम के बाद अभी यहाँ पर OnePlus Nord में एक और बीटा अपडेट आ चुका है। जी हाँ, मैंने चार्ज में लगाया हुआ था इसे, और यहाँ पर स्टेबल वर्जन भी साथ ही साथ रोल आउट, रोल आउट हो चुका है। वर्ड्स बहुत ही कंफ्यूजन से रहते हैं आजकल, so I am really sorry. So basically यहाँ पे OnePlus Nord मेरा प्राइमरी डिवाइस है और OnePlus Nord में स्टेबल अपडेट भी यहाँ पे रोल आउट कर दिया गया है और काफी सारे बग्स के साथ। जी हाँ, जैसे कि बैकअप नहीं होता है, वाईफाई में ऑटोमेटिकली खुद ब खुद ही कनेक्ट नहीं होता है, ऐसे छोटे-छोटे बहुत सारे बग्स हैं। लेकिन यहाँ पर OnePlus अभी भी ओपन बीटा पर अपडेट पुश करना नहीं बंद किया है, क्योंकि ओपन बीटा में OnePlus Nord में एक और अपडेट देखने को मिल रहा है जो कि है open beta 4। तो बेसिकली यहाँ पर बहुत छोटे मोटे बड़े बहुत सारे बग्स को यहाँ पे फिक्स किए गए हैं। open beta 4 में ज्यादा कुछ मैं नहीं बोलूंगा। तो बेसिकली अगर ऑलरेडी आप यहाँ स्टेबल वर्जन पे आ चुके हैं तो मैं आपको नहीं बोलूंगा कि open beta 4 पे जाइए, क्योंकि कुछ ज्यादा यहाँ पर नया चीज हमें देखने को नहीं मिल रहा है। बट जो भी मिल रहा है मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूं। तो सबसे पहले तो हम, मैं बता दूं कि अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो पहले तो आप लोग अनसब्सक्राइब करें, फिर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि नोटिफिकेशंस मेरे वीडियोस के किसी को भी नहीं जा रहे हैं। तो सबसे पहले एक रिक्वेस्ट होगी तहे दिल से मेरे दोस्तों, क्योंकि आप सपोर्ट नहीं करोगे तो फिर बहुत मुश्किल हो जाता है। तो प्लीज आप एक बार अनसब्सक्राइब करके सब्सक्राइब कर लेना, फिर ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर लेना। अब ऐसा नहीं कि अनसब्सक्राइब करके छोड़ देना, ये तो गड़बड़ हो जाएगा सब। तो यहाँ पे अनसब्सक्राइब करके सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैंने बहुत लोगों से बात की और मुझे पता चला ये बहुत बड़ा बग है यूट्यूब की तरफ से। और बेसिकली इसका यही उपाय है कि अनसब्सक्राइब करके सब्सक्राइब करना और फिर ऑल नोटिफिकेशंस पे आप क्लिक करोगे तो ही जाकर के ठीक होगा। तो कर लीजिएगा जरूर। तो यहाँ पे OnePlus Nord में मैं बात कर लेता हूँ, यहाँ पे जो अपडेट्स मिले हैं, यहाँ पे सबसे पहले फिक्स किया गया है यहाँ पे वर्क लाइफ बैलेंस को, जो कि यहाँ पर डिस्प्ले फुल इंफॉर्मेशन से नहीं करते थे क्विक सेटिंग्स में, तो इसे यहाँ पे फिक्स कर दिया गया। दूसरी चीज जो यहाँ पे फिक्स किया गया है वो है flashback issue with quick settings when enabling the location. तो ये भी यहाँ पर मुझे अच्छा लगा कि OnePlus ने यहाँ पे वर्कआउट करके इसे भी ठीक कर दिया है। यहाँ पे छोटी छोटी चीजें और भी फिक्स की गई हैं, जैसे कि फिक्स किया गया है स्मॉल प्रोबेबिलिटी, जो कि छोटा सा एक प्रोबेबिलिटी था, डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट्स होते थे लॉक बॉक्स में, वो डिसअपियर हो जाते थे काफी बार, तो OnePlus ने इसे भी यहाँ पर ठीक कर दिया है। फिक्स किया गया है यहाँ पर इशू जो कि यहाँ प्राइवेसी पॉलिसी पेज जो है जो डिस्प्ले करता था वो एबनॉर्मली दिखता था यहाँ पे, और डार्क मोड में ही सबसे ज्यादा मेजर प्रॉब्लम्स आते थे, तो इसे भी यहाँ पे ठीक किया गया है। फिर फिक्स किया गया है यहाँ पर फास्ट चार्जिंग साउंड जो कि काफी ज्यादा लाउड था, उसे यहाँ पर कम कर दिया गया है। पता नहीं, मुझे तो नॉर्मली लगा था, बट फिर भी इन्होंने यहाँ पर उसे नॉर्मल कर दिया है। फिक्स किया गया है इशू जहां पर कैलकुलेटर जो है वो यहाँ पे उसका यूजर इंटरफेस रिजल्ट्स अच्छे नहीं करते थे, वो भी एबनॉर्मल था, तो उसे भी यहाँ पे ठीक किया गया है। फिर यहाँ पे फिक्स किया गया है इश्यूज जहां पर abnormal display of calculator button sizes, button sizes में भी प्रॉब्लम थे, उसे भी ठीक किया गया है। फेब्रुअरी का सिक्योरिटी पैच जो कि सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है, और इंप्रूव किया गया है सिस्टम स्टेबिलिटी को, और फाइल मैनेजर भी यहां पर क्रैश कर जाता था तो उसे भी ठीक किया गया है। और साथ ही साथ OnePlus community जो है, जो फ्लैशबैक इश्यूज थे OnePlus community में, अ, एंटर करने के बाद प्रोफाइल पेज में, उसे भी यहां पर वन प्लस ने ठीक किया है। तो वन प्लस नॉर्ड में open beta 4 I think इसके बाद कुछ और आएगा, कुछ और आएगा, जो भी आएगा सारी चीजें आपको बताई जाएगी। अगर ऑलरेडी यहाँ पे वन प्लस के स्टेबल वर्जन पे आप जा चुके हैं, कहने के लिए स्टेबल है लेकिन अभी भी बग्स और प्रॉब्लम्स हैं जो मैंने ऑलरेडी आपको यहाँ पे बता दिया है। ये छोटे-छोटे प्रॉब्लम्स मुझे देखने को मिले हैं वन प्लस नॉर्ड के अंदर स्टेबल वर्जन्स में भी। अब बात कर लेते हैं कि वन प्लस बीटा 4 आपको करना चाहिए या नहीं। तो वन प्लस का जो ओपन बीटा 4 है, ये मैं बोलूंगा कि अगर आप बीटा टेस्टर रहना चाहते हैं, बीटा यहां पर आप मजा लेना चाहते हैं, क्योंकि ओपन बीटा 4 है, फिर आगे चल के कुछ और नई चीजें यहां पर ऐड की जाएगी, तब तक जब तक कि इसका complete stable version roll out नहीं हो जाता, तो मैं बोलूंगा कि अगर आप ऑलरेडी स्टेबल पे जा चुके हैं तो डेटा मत बर्बाद कीजिए, क्योंकि काफी लोगों के घर पे यहां पर वाईफाई नहीं होता है, वो अपने 1.5 जीबी, 2 जीबी जो भी जियो से मिलता है या वोडाफोन आइडिया से उसको इस्तेमाल करते हैं। मैं रिकमेंड करूंगा कि स्टेबल पे ही रहिए। लेकिन अगर आपके पास डेटा अनलिमिटेड है, एक्सपीरियंस करना चाहते हैं, तो मेक श्योर कि यहां पर पहले आप बैकअप ले लें, सारी इन चीजों को यहां पर प्रॉपरली उसे स्टोर कर लें, उसके बाद ही आप यहां पर अपडेट करें सेफ्टी के लिए। बाकी वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो अगर पसंद आया है तो लाइक, शेयर और चैनल पर नहीं तो बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा। ऑल नोटिफिकेशंस पर जरूर क्लिक करें क्योंकि नोटिफिकेशन मिलना जरूरी है। ऐसे प्यार देते रहिए दोस्तों और बोलते रहिए जय हिंद, वंदे मातरम।